बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे कि catboost एल्गोरिथम क्या होता है। तो डायरेक्टली मैं जंप इन करता हूँ। यहाँ पे जो machine learning की हमारी नोटबुक है, यहीं पे एक नई नोटबुक बनाते हैं, सेवनटीन नंबर। सेवनटीन नंबर को मैं catboost का नाम देता हूँ, I P Y N B. तो ये हमारे पास सेवनटीन नंबर नोटबुक आ गई है। अब यहाँ पे हम एल्गोरिथम बना के देखेंगे। यहाँ पे मैं लिखता हूँ जी catboost एल्गोरिथम, जिसकी मैंने थ्योरी जो है वो आपको बूस्टिंग के एल्गोरिथम्स के अंदर सारी की सारी बता दी हुई है। अब catboost क्या होता है, ये बेसिकली बूस्टिंग का ही एल्गोरिथम है। अगर मैं यहाँ पे catboost लिखूँ तो ये state of the art open source gradient boosting on decision trees library है बेसिकली, और इसी से हम आज एल्गोरिथम का काम भी करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ जनाब अपना python का एनवायरनमेंट। तो मैं जो सिलेक्ट करूँगा वो python एम एल वाला अपना एनवायरनमेंट जो है उसे सिलेक्ट कर लेता हूँ सिंपली। अब यहाँ पे हम catboost जो है एल्गोरिथम उसको लगा के देखेंगे, ठीक है। catboost एल्गोरिथम के लिए जो आपको जो पहला काम करना है वो आपने एक लाइब्रेरी इंस्टॉल करनी है, जो यहाँ पे मैं कर रहा हूँ पिप इंस्टॉल catboost। मैं इसको यहाँ से कंट्रोल एंटर करके इंस्टॉल कर लेता हूँ। आप माइनस क्यू दबाएंगे तो ये आपके पास क्वाइटली इंस्टॉल हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे माइनस क्यू लिख देता हूँ और ये नोटबुक आपको मिल जाएगी सिंपली। और then we have a lot of other information here जो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, invalid meta data entry name और so on and so forth, बाकी चीज़ें भी यहाँ पे ख़राब करेंगी काम। ऑन द अदर साइड आप सेम चीज़ को इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे टर्मिनल पे जाएँ, टर्मिनल पे जाने के बाद आप कुछ भी यहाँ पे लिखेंगे। सो ये मेरे पास, क्योंकि मैं मैकबुक में काम कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ कोंडा एक्टिवेट और यहाँ पे हम लिखते हैं python अंडरस्कोर एम एल। तो ये मेरे पास python एम एल ओपन हो जाएगा। मैं यहाँ पे पिप इंस्टॉल catboost लिखता हूँ तो यहाँ से ये हमारे पास ये इंस्टॉल हो जाएगी। सो अगर कोई प्रॉब्लम कॉज करेगी then we will see, but for now I think it will work fine. मैं यहाँ से अब पिप इंस्टॉल catboost कर लिया मैंने, तो पिप इंस्टॉल catboost ये वाली लाइब्रेरी हमने इंस्टॉल कर ली है। क्योंकि मैंने ऑलरेडी कर लिया, मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ। हम नेक्स्ट सेल के ऊपर मूव करते हैं। अब इस जगह पे जो हमने काम करना है वो दो से तीन काम करना है। सबसे पहला काम तो यह है कि इंपोर्ट लाइब्रेरीज हम करते हैं, लाइब्रेरीज, और इसमें सबसे पहले करना है import pandas as P D, numpy as N P, matplotlib as P L T, import seaborn as C N S. और उसके बाद जो अगला काम हमने करना है वो करना है फ्रॉम catboost, हमने करना है catboost क्लासीफायर, ठीक है, कैटेगोरिकल बूस्टिंग क्लासीफायर है। फिर ट्रेन टेस्ट स्प्लिट को हमने इंपोर्ट करना है और हमने accuracy, confusion matrix and classification report, ये तीन जो हमारे मैट्रिसेस हैं या मैट्रिक्स हैं, इनको हम इंपोर्ट कर लेंगे। मैं इसको रन करता हूँ यहाँ से। जैसे मैं रन करूँगा, अगर ये लाइब्रेरी सारी की सारी इंपोर्ट अच्छे तरीके से हो जाती हैं then it will give me a green tick like this, otherwise it will may, it may cause a problem. So now it's working fine, तो हमें कोई भी इशू नहीं है यहाँ पे, राइट। अब हम आगे चलते हैं। ओके, नेक्स्ट काम जो है हमारा वो ये है कि हम यहाँ पे just give me one second, हम यहाँ पे अपना डेटा सेट जो है उसे इंपोर्ट करने वाले हैं। तो जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि डेटा सेट इंपोर्ट करने के लिए आप कोई भी डेटा लेके आ सकते हैं। मैं यहाँ पे जो डेटा इंपोर्ट करता हूँ, डेटा इंपोर्ट टाइटैनिक हम कर लेते हैं क्योंकि टाइटैनिक पे समझना ईजी हो जाएगा। तो मैं D F is equal to S N S dot load data set और यहाँ पे टाइटैनिक का डेटा ले आता हूँ, डी एफ डॉट हेड करता हूँ, तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से डी एफ डॉट हेड की कमांड जो है वो चल जाती है, ठीक है। ये हमारे पास सारे का सारा डेटा है जो टाइटैनिक का डेटा है। और अगर आप गौर करें हमारे पास ये डेटा के अंदर न्यूमेरिक वेरिएबल्स भी हैं, कैटेगोरिकल वेरिएबल्स भी हैं, and then there are many other things as well. तो हमने क्या करना है, हम डेटा को प्री प्रोसेस करते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात यह है कि हम डेटा को प्री प्रोसेस करने के लिए मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट करेंगे, ठीक है। सो मैं यहाँ पे करता हूँ pre processing, pre processing of the data. So इसको सिंपली हम इस तरीके से रख लेते हैं और यहाँ पे मैं करता हूँ जनाब impute, impute missing values using K N N imputers in fare, age and embarked, embark and embark town, embark town, ठीक है जी। सो ये दो दफ़ा एंड लग गया, इसको हम थोड़ा सा यहाँ से रिमूव कर देते हैं लाइक दिस। अब इन चीज़ों को हमने रन करना है बारी बारी, राइट। तो सबसे पहली बात तो ये है कि हमें पता होना चाहिए कि जो हमने इम्प्यूटर्स यहाँ पे मंगाने हैं वो के एन एन इम्प्यूटर है। इम्प्यूटर को हमने बुला लिया और के नियरेस्ट नेबर एल्गोरिथम के बेस पे करीबी जो पांच नेबर्स होंगे उनके बेस पे हम इम्प्यूटर्स को यहाँ पे फिट करेंगे, जो पांच नेबर्स की बेस पे हमारे डेटा की जो मिसिंग वैल्यूज़ हैं उन्हें इम्प्यूट कर देंगे सिंपली। सो हमने यहाँ पे एज पे भी लगा दिया, फेयर पे भी लगा दिया और यहाँ पे हम एम्बार्क टाउन पे भी लगा रहे हैं और हम एम्बार्क्ड पे भी लगा रहे हैं, ठीक है। सो हमने जब ये सारी चीज़ें लगाई तो हमारी मिसिंग वैल्यूज़ जो इम्प्यूट हो जाएंगी। तो मैं यहाँ पे आपको मिसिंग वैल्यूज़ दिखा देता हूँ कितनी है। इज़ नल और डॉट सम, मैं इसको रन करता हूँ, बल्कि इसको डॉट सॉर्ट वैल्यूज़ भी हम कर लेते हैं असेंडिंग फॉल्स करके, तो छः सौ अठासी, एक सौ सतहत्तर, दो एन दो, ये हमारे पास मिसिंग वैल्यूज़ हैं। मैं इसी कोड को दोबारा से कॉपी करता हूँ। यहाँ पे जब मैंने इम्प्यूटर को रन किया लाइक दिस, हमारे पास कुछ एरर आई है, could not convert string to float Southampton. अच्छा जी, तो एम्बार्क टाउन और एम्बार्क्ड इन दोनों का नहीं हो रहा। सो हमने एम्बार्क टाउन और एम्बार्क्ड इन दोनों को हम सिंपल इम्प्यूटर से कर लेते हैं। फेयर और एज को हमने कर लिया। सो हम यहाँ पे सिंपल इम्प्यूटर को यूज़ करके इनको मॉड के साथ रिप्लेस कर देते हैं। Impute missing values in embarked and embark town using simple imputer. तो यहाँ से हमने सिंपल इम्प्यूटर यूज़ करना है। सिंपल इम्प्यूटर क्या करेगा, मोस्ट फ्रीक्वेंट वैल्यूज़ की बेस पे आपकी जो स्ट्रेटजी है उसको यूटिलाइज करेगा और एम्बार्क्ड और एम्बार्क टाउन की वैल्यूज़ को, वो मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट कर देगा। सबसे पहले मैं सबसे ऊपर वाले सेल चलाता हूँ, देन इसको रन करते हैं। अब इसको भी रन कर दें कि क्या हमारे पास प्रॉब्लम आई है। वैल्यू एरर ट्रू है, किस चीज़ की एरर है, लेट मी सी। होपफुली ये एरर जो है एम्बार्क टाउन तो हमारे पास है, यहाँ पे एम्बार्क्ड भी है, तो ये वैल्यू एरर किस चीज़ की आ गई है, वी विल सी दैट। इसको मैं कट करता हूँ, सबसे पहले ऊपर वाले चलाते हैं। यहाँ पे एज और फेयर जो है इनका हमने कर दिया। यहाँ पे एम्बार्क्ड का करते हैं, मोस्ट फ्रीक्वेंट वैल्यू करनी है, एम्बार्क्ड में से फिर ट्रांसफॉर्म कर दिया, राइट। और यहाँ से देखते हैं गिटहब कोपायलट हमें एक वैल्यू एरर टू का क्या हमें सोल्यूशन बताता है, and then we will actually add this. तो ये हमें बता रहा है कि जनाब imputer dot transform, imputer dot transform लगा के करें। अभी भी एरर दे रही है, तो मैं इस एरर पे टाइम लगाए बिना ही मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यूजिंग पांडास हम इसको इम्प्यूट, इम्प्यूट कर सकते हैं, ठीक है। Impute, impute embarked missing values using pandas. तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली फिल एन ए करके मॉड के साथ उन्हें रिप्लेस कर देंगे और सेम काम हम करेंगे एम्बार्क टाउन के साथ भी। सो मैं यहाँ पे एम्बार्क टाउन को भी लिखता हूँ, इक्वल टू लिखता हूँ, और ये भी हमारे पास मॉड के साथ रिप्लेस हो जाएंगे। सो बेसिकली हमारी जो मिसिंग वैल्यूज़ हैं हमने इस तरीके से इम्प्यूट कर दी हैं। अब हमने तीसरा काम यहाँ पे क्या करना है, ड्रॉप डेक कॉलम, क्योंकि उसकी मिसिंग वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं, छः सौ सतहत्तर के करीब, तो हमने वो ड्रॉप भी कर दी हैं। सो ये हमारे तीन स्टेप जो हैं ये मिसिंग वैल्यूज़ के हैं। मैं इनको इकट्ठा करके एक ही सेल में लिख देता हूँ ताकि ये मेरे पास जो हैं वो एक ही रन के अंदर सारे का सारा मिसिंग वैल्यूज़ जो है वो हमारे पास रन कर जाए। सो सबसे पहले मैं ऊपर वाले सेल चलाता हूँ, ये मेरे पास छः सौ अठासी हैं डेक के, इस वजह से इसे रिमूव किया। बाकी एज, एम्बार्क्ड और एम्बार्क टाउन को हमने यहाँ पे इम्प्यूट कर लिया। फेयर हमारे पास ऑटोमेटिकली ज़ीरो मिसिंग वैल्यूज़ हैं, तो मेरे ख्याल से फेयर का तुक ही नहीं बनता इसको इम्प्यूट लगाने का, तो मैं यहाँ से फेयर को भी रिमूव कर रहा हूँ, राइट। तो मैं अब इसको रन करता हूँ, ये हमारे पास लग गया जनाब मिसिंग वैल्यूज़। और मिसिंग वैल्यूज़ के लगने के बाद हम यहाँ पे दोबारा से चेक करते हैं डी एफ मिसिंग वैल्यूज़ को। सो हम D F dot is null dot sum ascending false करके चेक करते हैं, एंड अगर हम दोबारा से सबको रन करें और इसको फिर रन करें तो ज़ीरो ज़ीरो हो गया। तो हमारे पास इसको लगाने से मिसिंग वैल्यूज़ जो हैं वो सारी की सारी, अ, जो हैं वो हमारे पास चेक हो गई हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया, राइट।
अब हमने क्या करना है, अब हमने जितने भी हमारे कैटेगोरिकल कॉलम हैं उनको टाइप कैटेगरी में कन्वर्ट कर देना है। से फॉर एग्जांपल अगला काम कैटेगोरिकल बूस्टिंग के अंदर क्या होगा, convert each category column to category, ठीक है। उसके लिए हम क्या करेंगे, बेसिकली हमने कैटेगोरिकल कॉलम्स जो हैं, जो ऑब्जेक्ट है या हमारे पास कैटेगरी है, हमने वो दोनों कॉलम यहाँ से ले लेने, कैटेगरी, ठीक है। ये दोनों कॉलम्स लिए हमने। कॉलम्स लेने के बाद हम उनको एक ऑब्जेक्ट के अंदर सेव करें जिसका नाम है कैटेगोरिकल कॉलम्स, ठीक है। और जैसे ही हमने उनके नाम ले लिए कैटेगोरिकल कॉलम के, तो हम उसको एज ए कैटेगरी ऐड कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे अब इसको add this as a new column in data frame, इसको हम ऐड करते हैं यहाँ पे। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे लिखूँ df के अंदर categorical columns is equal to, अब हम क्या करेंगे, इसको कैटेगरी में कन्वर्ट कर देंगे सभी के सभी को, ठीक है। df के अंदर जितने भी कैटेगोरिकल कॉलम्स हैं इसको डॉट एज टाइप हम क्या कर देंगे, कैटेगरी में कन्वर्ट कर देंगे। अब इसका मकसद क्या है, हमारे पास जितने भी ऑब्जेक्ट के कॉलम थे उनको भी और जितने भी हमारे दूसरे कॉलम थे हमने उसको कैटेगरी में कन्वर्ट कर दिया। मैं भी आपको समझाता हूँ ये क्या बात है। ये बात ऐसी है कि आप यहाँ पे चेक करें, आपके पास ऑब्जेक्ट भी है और ऑब्जेक्ट भी है और कैटेगरी भी है। हम सभी को इनको कैटेगरी कर रहे हैं, ठीक है। ये हमने काम किया। मैं इसको रन करता हूँ, हमारे पास जितने भी कॉलम थे वो कैटेगरी के अंदर कन्वर्ट हो गए हैं। इसकी रीज़न क्या है मैं भी आपको समझाता हूँ। अब हम करेंगे split data, split data into X and Y, ठीक है। एक्स एंड स्मॉल वाई के अंदर हम डेटा को स्प्लिट करते हैं। यहाँ पे जैसे हम डेटा को एक्स एंड वाई के अंदर स्प्लिट करते हैं तो D F dot drop survived को हम यहाँ पे प्रिडिक्ट करेंगे, ठीक है। अब हम करेंगे split the data into train and test, तो 80-20 के रैंडम स्टेट के साथ हमने कर लिया। यहाँ पे हम 42 लिख देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा जो डेटा है वो हमारे पास कुछ इस तरीके से यहाँ पे डेटा आ गया। अब इसके बाद हम अगला काम क्या करेंगे, हम कैश बू, catboost क्लासीफायर को जो है वो स्टार्ट करेंगे। बट अनटिल नाउ हम इसको रन करते हैं, हमारे पास एक्स वाई स्प्लिट का डेटा आ गया। अब हम क्या करते हैं, run the catboost classifier.
इसको रन करने के लिए हम क्या करेंगे, मॉडल को बनाएंगे, इनिशियल करेंगे मॉडल को, और उसके अंदर हम catboost क्लासीफायर को लिखेंगे, ठीक है। और लिखने के बाद इटरेशंस बताएंगे कितनी करनी है, हज़ार भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, मैं सौ कर लेता हूँ। लर्निंग रेट बताना है कि किस रेट के साथ वो आ, आगे चलेगा, point one is enough. Depth हमने बतानी है जो मैं यहाँ पे तीन लिख देता हूँ, दैट्स इनफ। फर्बोस हम करेंगे फॉल्स, वरना ये सारे के सारा कॉलम जो है वो नीचे हमारे पास आता रहेगा। और लॉस फंक्शन हमारे पास लॉग लॉस है और एक्यूरेसी हमारे पास एक्यूरेसी सिंपली। तो ये इस तरीके से काम करेगा कि जब भी एक इटरेशन चलेगी उसका लॉस फंक्शन भी देखेगा और देखेगा एक्यूरेसी कितनी है, उसकी बेस पे नेक्स्ट जो है प्रेडिक्शन वो हमारे पास आएगी। तो हम इस मॉडल को यहाँ पे रन कर सकते हैं। रन करने के बाद हम इस मॉडल को फिट करेंगे, यानी कि ट्रेन द मॉडल। ट्रेन करने के लिए आपको पता है मॉडल डॉट फिट और X X X train Y train, और हमें यहाँ पे ट्रेन के साथ साथ एक और काम देना पड़ना है, यहाँ पे कैट फीचर्स हमने देने हैं जो हमारे पास कैटेगोरिकल कॉलम्स हैं, ठीक है। सो हम यहाँ पे कैट फीचर्स को कैटेगोरिकल कॉलम्स जो हैं वो दे देंगे, ठीक है। इसका मकसद क्या है, अगर आप catboost एल्गोरिथम की थ्योरी पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगी कि कैटेगोरिकल फीचर्स को ये अच्छे तरीके से डील कर लेता है। तो हमने यहाँ पे ट्रेन भी किया और मॉडल को हमने कॉल भी किया। अब हम क्या करेंगे, यहीं पे प्रेडिक्शन भी कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्रेडिक्शंस। प्रेडिक्शंस को यहाँ पे लिखने के बाद मैं यहाँ पे y अंडरस्कोर प्रेडिक्ट प्रेडिक्ट लिखता हूँ और हम एक्स टेस्ट पे से रन करते हैं और यहीं पे मॉडल को एवेल्युएट भी करते हैं, एवेल्युएट द मॉडल। जैसे हम एवेल्युएट करेंगे हमारे पास आ जाएगा प्रिंट, प्रिंट करेंगे हम एफ स्ट्रिंग के साथ कर लेते हैं एक्यूरेसी स्कोर, ये हमारे पास आ गया एक्यूरेसी स्कोर। इसी तरीके से हमारे पास कन्फ्यूजन मैट्रिक्स आ जाएगा और इसी तरीके से हमारे पास क्लासिफिकेशन रिपोर्ट आ गई। मैं इसको कंट्रोल एंटर करके रन करता हूँ and it's giving me one error, feature should be in sequence but feature should be in sequence but got index x embark class who embarked on alive। अच्छा जी, फीचर जो हैं वो हमारे सीक्वेंस के अंदर नहीं है। So we have to think that कि गलती कहाँ पे हमने की है। जस्ट अ मिनट, मैं इसको दोबारा से चेक करता हूँ। Let me see, categorical feature को टू लिस्ट करके अगर हम लगाएं यहाँ पे, नाउ इट्स फाइन, राइट। लेकिन ये हमारे पास एक्यूरेसी और प्रेडिक्शन अच्छी खासी दे रहा है।
तो 105 और चौहत्तर आ रहे हैं। सो, मसला ये था कि ये जो कैटेगोरिकल फीचर्स मैंने यहाँ पे मॉडल के अंदर ऐड किए थे, इसको लिस्ट के साथ अगर ऐड करेंगे then it will be fine. अब आप सोच रहे होंगे कि ये हमने क्यों ऐड किया। मैं इसको निकालता हूँ, मॉडल को दोबारा से रन करता हूँ। Now it will tell you कि मुझे ऐसे कॉलम तो बताएं ना जिसके अंदर कैटेगोरिकल फीचर्स आपके छुपे हुए हैं। मतलब ये है कि ये डेटा कैटेगोरिकल फीचर्स को एज एन इनपुट लेगा और उनकी प्रेडिक्शन जो है वो हमें करके देगा सिंपली, ठीक है। और उसकी वजह से हमारा मॉडल जो है वो और भी ज़्यादा एक्यूरेटली प्रेडिक्ट करता है। So this is how you can actually use the CatBoost classifier. CatBoost classifier होता क्या है, इसकी क्या अजम्पशंस और कौन-कौन सी चीज़ें इसमें इन्वॉल्व हैं, ये आपकी छोटी सी असाइनमेंट है। मैंने बूस्टिंग एल्गोरिथम के अंदर इसका बताया था, होपफुली आपको समझ आ गई होगी। अब नेक्स्ट एल्गोरिथम की तरफ हम मूव करते हैं।